एक दो तीन चार, हम दूसरी स्टिक पे आते हैं पाँच छः सात, और इधर आइए, ये देखिए आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। नमस्कार किसान भाइयों, किसान भाइयों The Farmer Nursery में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम महाराष्ट्र के बीड ज़िले में आए हुए हैं, जहां पर लगभग एक वर्ष पूर्व हमारे यहां से सेब के पौधे लगाए गए थे और जिन किसान भाई के यहाँ ये पौधे लगाए हुए हैं वो हमारे साथ में हैं, हम उनसे आपका परिचय करवाते हैं। नमस्कार सर। सर आप हमारे जो दर्शक आपको देख रहे हैं, बहुत से किसान भाई हैं जो इस वक्त आपको देख रहे हैं, उन्हें बताइए कि आपने जो हमारे यहाँ से सेब के पौधे लिए थे, कितने पौधे और कितनी जगह में लगाए हुए हैं?
नमस्कार, मैं मेरा नाम राव साहब मारुति शेकड़े, मैं बीड डिस्ट्रिक्ट आष्टी तालुका गौखेल गांव। तो ये पिछले साल दिसंबर में मैं Farmer Nursery से पौधे लिए थे, 300 पौधे लिए, एक एकड़ एरिया में 10 बाय 10 फुट के डिस्टेंस पे ही लगाए। और एक साल का मेरा उसका अनुभव ऐसा है कि एक साल में मैं ज़्यादा उसका मेंटेनेंस कॉस्ट अगर निकले तो बहुत बेनिफिट है उसमें। और आपके सामने पेड़ है कि जैसे एक साल मेहनत करने के बाद अपने को ये इस हिसाब से उसका अपने को फल मिला है। ये पिछले साल दिसंबर के बाद तो लगाने के बाद तो अपना गर्मी चालू हो जाता है मार्च अप्रैल में। तो गर्मी में टेम्परेचर, यहाँ का टेम्परेचर 45-46 डिग्री जाता है, तो भी गर्मी के सीजन में ये पौधे में ज़्यादा कुछ उसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं हुआ है। ये पौधे आपके सामने हैं और उसका जो बेनिफिट आप देख रहे हैं, अगर गर्मी भी है तो ये वैरायटी ऐसा है कि इसमें गर्मी से कुछ उसको असर नहीं होता है। ये एक्चुअली वैरायटी हाई टेम्परेचर है, तो इसके लिए पैंतालीस, चालीस, पैंतालीस डिग्री में इसमें कुछ असर नहीं हुआ। और खाली बात करने के लिए नहीं है, ये पौधा आपके सामने है, 45 डिग्री में इन्होंने लिया हुआ है और ये सबसे पौधा चल रहा है। और उसके बाद एक साल के अंदर आप देख सकते हैं कि इसमें इस साइज़ के फल आए हुए हैं। ये पौधा है, ये दे आप देख सकते हैं इसमें, ये देखिए।
बिल्कुल जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि ये अभी एक साल का पौधा है और एक साल के पौधे पे ही किसान भाइयों आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, हम दूसरी स्टिक पे आते हैं पाँच छः सात, और इधर आइए, ये देखिए आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। हालांकि हमने इनको सर को बोला था, इन स्टिक पे भी ये देखो फल आए हुए हैं, ये फल, और बाकी फ्लावरिंग भी स्टार्ट है और फल आ भी रहे हैं। फिर भी हमने सर को बोला था कि अभी आप फल ना लो, पर इन्होंने कुछ पौधों में सैंपल के लिए कुछ पौधों में फल रोका है, तो हमने कहा है कोई बात नहीं, आप दो चार दस फल लेके देख सकते हैं।
नहीं, एक्चुअली जो हिसाब से अभी मैं एक साल का उसका देख रहा हूँ तो मेरे को इसमें बेनिफिट तो बहुत ज़्यादा लग रहा है और बहुत अच्छा है।
और पे जो अपने को जो उसका पौधा जो मिला है तो मेन जो बात है उसका पौधा अपने को कौन सा क्वालिटी का मिला है और कौन सा कौन सा हिसाब से अपने पास उसका डिलीवरी हुआ है। तो जो हिसाब से मेरे को डिलीवरी मिला है तो बहुत बढ़िया डिलीवरी मिला है उसका। आप देख सकते हैं कि एक साल का पेड़ है और इसको ग्रोथ आप देख लीजिए, अभी मेरे सर के ऊपर से गया तो इसको मैं छाट के पाँच फुट रखा है। मेरा Farmer Nursery वाले हिसाब से बात हुआ तो उन्होंने बोला इतना हाइट नहीं रखना है तो उसको छाट कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद जब ये लेवल करने का है तो आपको ये सब पेड़ एक जैसा करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैंने सबका साइज़ पाँच फुट करके पूरा लेवल किया है और आप देख सकते हैं कि इसमें कटिंग के बाद अभी इसको ये ले ले, अभी ग्रोथ ऐसा है कि अभी देख ले देख सकते हैं कि इधर भी इसको फल मिला है। अभी देख लीजिए। मेरा तो सजेशन यही रहेगा, अगर आप बागवानी में अगर इंटरेस्टेड है तो मेरे हिसाब से तो आप ये खेती करना चाहिए, क्योंकि इसमें मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम है। कि इसमें पानी पानी का जो अपन बोलते हैं ना, गर्मी में ज़्यादा पानी या बाकी क्षेत्र में ज़्यादा पानी लगेगा, ये लगेगा, तो इसमें पानी बहुत कम लगता है। अभी पिछले साल मैंने गर्मी में दिसंबर में लगाया, मतलब छोटे पौधे ने गर्मी पूरा पास किया। तो गर्मी पास करने के बाद अगर मैं एकदम कम पानी में, अभी मेरे पास तो आपको मालूम है कि मराठवाड़े का पूरा ड्राई एरिया, इधर पानी बहुत कम है, तो भी हफ्ते में एक दो दिन पानी देके मैंने ये पूरा बागवानी डेवलप किया हुआ है। पानी का इसके लिए इतना ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आता है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो ये बागवानी आप कर सकते हैं। फ़ोन पे तो बात अपना चलता है, मगर एग्जैक्ट जगह पे जाके जो ऑडिट करेंगे आप, तो ऑडिट से मेरे को उसका पूरा बेनिफिट मिलेगा। इसके लिए मैंने उनको उनसे बात की है तो उन्होंने बोले ठीक है हम आते हैं। ऑडिट करने के बाद मेरा जो प्रोजेक्ट है वो ऑडिट में उनको कैसा लगा वो आपको बताएंगे।
किसान भाइयों, जैसा कि आपने देखा, अभी सर ने बताया कि इन्होंने यहाँ पर एक एकड़ के लगभग सेब के पौधे लगाए हुए हैं। जैसा हमने बोला इन्होंने वैसे ही किया है, बड़ा अच्छा इन्होंने अपना जो है पूरा प्लांट जो है अच्छा डेवलप किया हुआ है, बहुत ही अच्छा है। और जो किसान भाई महाराष्ट्र के या आसपास के भी इसको देखना चाहते हैं, हम सर का नंबर उनको दे देंगे, वो आकर के भी यहाँ पर देख सकते हैं। किसान भाइयों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताएं, वीडियो को लाइक करें और दूसरे किसान भाइयों तक जानकारी पहुंचाने के लिए शेयर करें। और हमारी नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।